Hi friends, welcome to Hiru'skitchen. आज आप लोग के लिए एक नया tasty recipe लेके आया हूँ, Noddles, yappi Noddles या Maggi noodles आप कैसे tasty करके बना के खाना है। मेरा वीडियो लास्ट तक देखिए तब मालूम पड़ेगा। और मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए।
प्लीज़ सब्सक्राइब बटन टच करके, बेल बटन टच करके, फिर ब्लू बटन को टच कर दीजिए मेरा नोटिफिकेशन ऑन करने के लिए।
अभी देखिए आज का recipe के लिए मैं सभी सामान रेडी कर लिया हूँ। इधर ये कैरेट काट लिया, इस तरफ कैप्सिकम है, इस तरफ पत्ता गोभी, ये ऑनियन काट लिया दो, और हरा मिर्च भी दे दिया इसमें, और टोमेटो बड़ा वाला एक। और इस तरफ मैं ले लिया ये yappi. आप तो yappi ऐसे ही दुकान से ला के बना के खाता है। ये tasty बनाने का अलग सा एक recipe मैं आपको बताएगा, ये ज़रूर देखना है। आप देखिए अभी yappi में रेडी। मैं अभी पाँच रुपये वाला yappi आठ पैकेट इसमें डाल लिया, और जो मसाला था वो मसाला अलग से रख दिया, ये बाद में डालना है। इसमें अभी थोड़ा सा पानी ऐड करना है, पानी डाल दिया। पानी डाल के इसको हाफ, हाफ बॉयल करना है। गैस में बैठा दिया हाई फ्लेम में, और पानी इतना तक दे दिया। अभी इसको हाफ बॉयल करना है हाई फ्लेम में। अभी वेज नूडल के लिए सभी जो रेडी कर लिया था उसमें नूडल्स का जो मसाला है वो एक बाउल में निकाल लिया। अभी देखिए तीन मिनट का बाद जब उबाल आ गया, ये बढ़िया से हाफ बॉयल हो गया है। इसको अभी निकाल लेना है। ऐसे एक थाली में मैं निकाल लिया हूँ थोड़ा थोड़ा करके। इसमें अभी थोड़ा भी पानी नहीं है, आप एक नेट में भी निकाल सकता। अभी मैं इस तरफ कढ़ाई में तेल दे दिया। तेल गर्म होने के बाद उसमें थोड़ा सा गोटा जीरा दे दिया। गोटा जीरा को जस्ट बीस सेकंड फ्राई करने के बाद ही उसमें ऑनियन और हरा मिर्ची दे दिया। उसको अभी थोड़ा ब्राउन कलर आने तक तो फ्राई करना है। ऐसे ऐसे फ्राई हो गया। थर्टी फोर्टी सेकेंड फ्राई करने के बाद इसमें मैं करी पत्ता दे दिया। करी पत्ता थोड़ा सा दे दिया चार पाँच। इसको भी थोड़ा फ्राई कर लिया। इसका बाद मैं इसमें जो टमाटो काट के रखा था टमाटो देना है। देखिए अभी इसमें मैं टमाटो दे के थोड़ा टाइम फिर फ्राई कर रहा हूँ। इसमें टेस्ट का हिसाब से थोड़ा सा सॉल्ट दे दिया, क्योंकि सॉल्ट नहीं देना है ज़्यादा। थोड़ा सा हल्दी पाउडर भी दे दिया। हल्दी पाउडर सॉल्ट ज़्यादा नहीं देना, क्योंकि जो मसाला है उसमें सभी मिक्स है। ये भेज के लिए थोड़ा मैं दे दिया था। अभी जो भेज काट के रखा था सभी इसमें डाल दिया। अभी भेज को बढ़िया से फ्राई कर लेना है, फुल फ्राई नहीं करना है, आ, मतलब सेवेंटी एट्टी परसेंट फ्राई करना है।
पूरा पक जाएगा तो टेस्टी नहीं आता इतना। देखिए अभी इसमें मसाला डाल दिया, नूडल्स का जो मसाला था। अभी इसको बढ़िया से फ्राई कर लेना। और ये जो recipe है ना, मेरा खुद का recipe है। आप भी ये recipe तैयार कीजिए, बहुत बढ़िया recipe होता है। मैं Noddles बनाने से ऐसे ही बना के खाता हूँ। देखिए ये बढ़िया से पक गया है, इसमें अभी Noddles को डाल दिया। और ये Noddles है ना, आप पूरा ऐसे लंबा लंबा करके भी खा सकता। मैं लंबा लंबा करके कभी-कभी बनाता हूँ, लेकिन खाने के लिए बहुत मुश्किल हो जाता है, इसलिए Noddles को मैं तोड़ देगा और छोटा छोटा पीस कर देगा। अभी इसमें थोड़ा सा मैं धनिया पत्ता दे दिया। धनिया पत्ता दे के फिर जस्ट एक मिनट के लिए फ्राई करना है। देखिए मेरा फ्राई तो हो चुका है, अभी बढ़िया से हो गया मेरा Noddles ऐसे ही। देखिए ज़्यादा मेहनत नहीं है, मैं एकदम इजी recipe बना के दिखाया आपको। आप दुकान से लाके डायरेक्ट yappi या MAGGI जैसे खाता है ना, उसमें इतना tasty नहीं होता है। ये आप ऐसे बना के खा, खा के देखिए, बढ़िया tasty होता है। और मेरा वीडियो ऐसे देखते रहिए। फिर मिलेंगे दूसरा एक वीडियो का साथ। आज के लिए बाय बाय, thank you. देखते रहिए मेरा वीडियो।